हे दोस्तों, filmy Talk के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपसे बात करते हैं Bollywood, Hollywood, south Hindi dubbed और कुछ बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में।
बिरयानी है क्या?
वो तो मैंने खाया था, तेरे लिए इडली।
तो अगर आपको भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को Subscribe करें और साथ में उस घंटी को भी दबाएं ताकि नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहली और बड़ी खबर यह है कि Bollywood actor varun dhawan OTT platform पर डेब्यू करने वाले हैं। varun dhawan अमेज़न प्राइम की एक एक्शन स्पाई थ्रिलर सीरीज में लीड रोल में नजर आएंगे। इस सीरीज को the family man के डायरेक्टर राज एन डी के डायरेक्ट करेंगे। अब हम थोड़ा डिटेल में इस सीरीज के बारे में बात करते हैं। priyanka chopra और रिचर्ड मैडन की एक Hollywood action spy thriller series आ रही है जिसका नाम है Citadel. इस सीरीज को एवेंजर्स फिल्म के डायरेक्टर रूसो ब्रदर्स डायरेक्ट कर रहे हैं। अब varun dhawan की जो सीरीज है इसी Citadel सीरीज की इंडियन स्पिन ऑफ होगी। जी हाँ, इस सीरीज की जो कहानी है वो हॉलीवुड सीरीज Citadel से कनेक्ट होगी। Citadel की शूटिंग कंप्लीट हो गई है और ये सीरीज फरवरी 2022 में रिलीज होगी। और varun dhawan की जो सीरीज है उस सीरीज की शूटिंग बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाली है। तो देखते हैं कि varun dhawan के अलावा इस सीरीज में और कौन-कौन से कलाकार नजर आते हैं। ईशान खट्टर की अपकमिंग फिल्म Pippa का फर्स्ट लुक पोस्टर रिलीज किया गया है। ये एक वॉर ड्रामा फिल्म होगी जिसकी कहानी 1971 के वॉर पर बेस्ड होगी। इस फिल्म को एयरलिफ्ट फिल्म के डायरेक्टर राजा कृष्ण मेनन डायरेक्ट करेंगे। ईशान खट्टर के साथ इस फिल्म में मृणाल ठाकुर भी नजर आएंगी। फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो गई है तो बहुत जल्द फिल्म की रिलीज डेट भी अनाउंस की जाएगी। अफगानिस्तान रेस्क्यू क्राइसिस पर एक फिल्म बनने जा रही है, नाम है garud. इस फिल्म को अजय कपूर प्रोड्यूस करेंगे। फिल्म का एक पोस्टर भी रिलीज किया गया है जहां आप एक प्लेन को टेक ऑफ करते हुए देख सकते हैं। फिल्म की कास्टिंग और डायरेक्टर की अनाउंसमेंट अभी नहीं की गई है, लेकिन फिल्म को लेकर और अपडेट बहुत ही जल्द आने वाला है। ये फिल्म 15 अगस्त 2022 को रिलीज होगी। पिछले दिनों हमने आपको बताया था कि फरदीन खान बहुत जल्द फिल्मों में वापसी करने वाले हैं, तो इस फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गई है। अच्छी बात यह भी है कि इस फिल्म में फरदीन खान के साथ रितेश देशमुख भी नजर आएंगे। जी हाँ, हे बेबी में साथ नजर आई ये जोड़ी 14 साल बाद वापस एक साथ आ रही है। इस फिल्म का नाम है Visfot, जो कि एक फॉरेन फिल्म की रीमेक होगी। 2012 में एक वेनेजुएलन फिल्म आई थी, नाम था rock paper scissor. Fardeen Khan और रितेश देशमुख की ये फिल्म उसी फिल्म की रीमेक होगी। आने वाले कुछ दिनों में फिल्म की शूटिंग स्टार्ट होने वाली है।
अगले खबर की बात करें तो थलाइवी के रिलीज के बाद कंगना रनावत की एक और फिल्म की अनाउंसमेंट की गई है। ये एक माइथोलॉजिकल ड्रामा फिल्म होगी जिसका नाम Sita द इंकरनेशन है। इस फिल्म में कंगना रनावत देवी Sita के रोल को प्ले करेंगी। फिल्म की कहानी को विजेंद्र प्रसाद ने लिखा है, वहीं इस फिल्म को अलौकिक देसाई डायरेक्ट करेंगे। खबर आ रही है कि इस फिल्म को काफी बड़े स्केल पर शूट किया जाएगा, यानी कि फिल्म काफी बड़े बजट में बनाई जाएगी। देखते हैं कि फिल्म से जुड़ी अगली अपडेट कब तक आती है। विजय देवराकोंडा की मच अवेटेड फिल्म Liger की शूटिंग एक बार फिर से स्टार्ट हो गई है। कोरोना महामारी की वजह से फिल्म की शूटिंग बंद हो गई थी, लेकिन अब फाइनली जो बची हुई शूटिंग है वो फिर से स्टार्ट हो गई है। देखते हैं कि फिल्म की शूटिंग कब तक कंप्लीट होती है। अभी भी इस फिल्म की रिलीज डेट कंफर्म नहीं की गई है। Hollywood फिल्मों की बात करें तो ड्वेन जॉनसन और एमिली ब्लंट की much awaited jungle adventure film Jungle Cruise के हिंदी ट्रेलर को रिलीज किया गया है। सच में जो हिंदी डब है वो काफी कमाल का है। ये फिल्म 24 सितंबर को इंग्लिश के साथ साथ तमिल, तेलुगु और हिंदी भाषा में एक साथ रिलीज होगी।
Oh God, sorry
कोई बात नहीं, मुक्का कड़क है।
वहीं एमसीयू के अपकमिंग सीरीज हॉकाई को तमिल, तेलुगु और हिंदी में रिलीज किया जाएगा। यहाँ पर फिल्म का पोस्टर भी रिलीज किया गया है। उसके अलावा the boss baby family business भी हिंदी में आने वाली है। ये फिल्म बाहर के देशों में रिलीज हो चुकी है, अब इसको अपने यहाँ रिलीज किया जा रहा है। ये फिल्म 8 अक्टूबर को तमिल, तेलुगु और हिंदी भाषा में रिलीज होगी। Much awaited Hindi dub film Avane Srimannarayana Hindi dub में आने वाली है। 2019 में रिलीज हुई Kannada adventure comedy film Avane Srimannarayana एक सुपरहिट फिल्म थी जिसके हिंदी डब का काफी लोग इंतजार कर रहे थे। तो अब ये फिल्म हिंदी डब में आने वाली है। Avane Srimannarayana का वर्ल्ड टेलीविजन प्रीमियर होने वाला है 26 सितंबर को दोपहर 12 बजे कलर सिनेप्लेक्स पर। तो आप में से कौन-कौन इस फिल्म के लिए एक्साइटेड है, हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पर जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।